हेलो फ्रेंड, मैं आर के एक बार फिर से आपका इस हमारे YouTube channel BSc Bio Wallah में स्वागत है। दोस्तों, मैंने टाइप्स ऑफ रोटर की जो आपकी बातें बता रही थी, यानी कि टाइप्स ऑफ रोटर को मैं पढ़ा रहा था, जिसमें एक वर्टिकल रोटर को ख़त्म कर दिया था, दूसरा आपको पढ़ना है swingout rotor. क्या पढ़ना है आपको? Swingout rotor. आइए समझते हैं इसके बारे में। हम आपका टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। अगर आप चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको डेली के डेली नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो swingout rotor, जिसको हम लोग बकेट रोटर के नाम से भी जानते हैं, किस रोटर नाम से? बकेट। ओ आर आर, इसी को हम लोग वेरियस एंगल रोटर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Various angle rotor. Swingout rotor, क्या? Swingout rotor is the rotor in which, एक प्रकार का क्या है ये रोटर है, in which tubes are rotated in the bucket, यानी कि बकेट की तरह यह रोटेट करता है, tube holder. And buckets O R R attack to the rotor with the certain angle, यानी कि यह एक स्पेसिफिक सर्टेन एंगल पे रोटेशन का काम करता है। ये छोटी सी टॉपिक है जिसको हम लोग जल्द ही कवर कर लेंगे। Swingout rotor play important role in separation of various type of, of larger size particle from the liquid. तो यानी कि इसमें ये बताया कि जो swingout rotor है वो डिफरेंट टाइप के, डिफरेंट टाइप के क्या होते हैं, जो पार्टिकल्स होते हैं उसको सेपरेट, सेपरेट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा योगदान इम्पोर्टेंट होते हैं। ठीक, यानी कि जैसे आपको थोड़े लार्ज साइज के जो आपके मॉलिक्यूल्स हैं उसको सेपरेट करने के लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है। ठीक, जो बड़े साइज के और लिक्विड मटेरियल है तो लिक्विड मटेरियल में कोई पार्ट हो गया तो उसको सेपरेट करने के लिए इसका उपयोग करते हैं। ठीक, तो swingout rotor क्या होता है, एक अच्छे ही क्वालिटी का क्या होता है, रोटर होता है। आगे समझते हैं यूज ऑफ रोटर, रोटर का क्या यूज है। तो आइए समझते हैं इसका यूज क्या है। तो use of swingout rotor, ठीक, क्या use of swingout rotor. तो this type of rotor is commonly use the pelleting application, यानी कि इसका उपयोग पेलेटिंग एप्लीकेशन यानी कि जो रोटर होते हैं ये बाहर निकालने वाले मॉलिक्यूल्स को सेपरेट करने के लिए उसके उपयोग में किया जाता है। यानी कि जैसे आपको किसी का, अ, कोई एंजाइम का, कोई लिक-, अ, प्रोटीन का, इन सब का सेपरेशन करना है तो उसी, उसी संदर्भ में बताया कि पेलेटिंग एप्लीकेशन यानी कि जो आपके बायोमॉलिक्यूल्स हैं उसके सेपरेशन के लिए किया जाता है।
आगे समझते हैं दूसरी पॉइंट में, नेक्स्ट पॉइंट पे क्या दिया गया है। It is used in separation of bacteria, yeast and other mammalian cell, यानी कि इसकी सहायता से आप बैक्टीरिया हो या ईस्ट हो यानी कि खमीर और अदर मैमेलियन, ठीक, मैमेलियन सेल को क्या कर सकते हैं आप, सेपरेट कर सकते हैं। अगली पॉइंट है it is used, it is also useful for separation of micro molecules, यानी कि आप इसकी सहायता से बड़े मॉलिक्यूल्स का भी क्या करते हैं, सेपरेशन कर सकते हैं। जैसे क्या क्या दिया गया है उसको समझ लेते हैं। तो इसमें जैसे आप न्यूक्लिक एसिड को आप सेपरेट कर सकते हैं, अमीनो एसिड को आप लोग सेपरेट कर सकते हैं। न्यूक्लिक एसिड में आपका आरएनए डीएनए आता है और इसमें essential non essential amino acid आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में क्या है, it is used in separation of different types of protein, यानी कि इसमें आप डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोटीन को भी सेपरेट कर सकते हैं, ठीक। According to their sedimentation coefficient, यानी कि इसके बैठने की दर के हिसाब से आप उसको क्या कर सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं। अच्छा, समझते हैं कि swingout rotor किस प्रकार से होता है। पहले ये समझिए, एक बकेट ट्यूब होता है, ठीक। swingout rotor में एक बकेट ट्यूब होती है, तो इस बकेट ट्यूब में ऊपर रोटर की तरह बना होता है, ठीक, यानी कि इसमें एक ऐसे होते हैं, दो पॉइंटें होती हैं जिसमें ढेर सारे ग्रुप बने होते हैं, जिसको हम लोग बकेट रोटर का नाम देते हैं। अब यही रोटर इसके अंदर लगा होता है, किसके अंदर, इस swingout में, ठीक, swingout rotor में इसके अंदर ये लगा होता है। ये किस प्रकार से वर्क करता है आइए उसको समझ लेते हैं। तो इसके अंदर लगाता है और ये जो swingout rotor होते हैं वो थोड़े से तिरछे होते हैं। ये क्या होता है, ये थोड़ा सा तिरछा होता है। क्या होते हैं ये, तिरछे होते हैं, कुछ इस प्रकार से ये तिरछे होते हैं। जब आप इस ग्रुप में आप टेस्ट ट्यूब को डालेंगे तो ये थोड़े ऐसे तिरछे तिरछे टाइप से अरेंज होता है। कैसा होता है ये, थोड़ा सा तिरछा अरेंज होता है, किसमें, इस रोटर में, यानी कि टेस्ट ट्यूब थोड़े से तिरछे होते हैं, ठीक, तो थोड़े तिरछे होते हैं। और यहाँ पे एक bucket tube arrange in different angle, यानी कि इन सब का एंगल क्या होता है, थोड़ा चेंज होता है, ठीक। उसके बाद यहाँ पे ग्रुप बना होता है जिसमें आपको क्या होता है कि टेस्ट ट्यूब रखना होता है। ये देखिए ट्यूब कंटेनिंग सैंपल, यानी कि ये जो ट्यूब दिख रहा है इसमें आपको सैंपल रखना होगा, जिसको हम लोग swingout rotor का नाम देते हैं।
ये रोटर थोड़े हाई कास्ट के होते हैं, ठीक, थोड़े महँगे होते हैं। और ये रोटर जो होते हैं ये आपके सिंपल और सॉरी हाई स्पीड सेंट्रीफ्यूग और अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूग में ज़्यादातर इसी प्रकार के रोटर देखने को मिलते हैं, ठीक। और आपको बता दें जो ये रोटर है, क्या swingout rotor, ये बड़े मॉलिक्यूल्स और छोटे मॉलिक्यूल्स को सेपरेट करने में काफ़ी हेल्पफुल होता है, ठीक। उसके बाद ये छोटी सी आपकी टॉपिक थी, यानी कि ये swingout rotor, बहुत लंबी क्लास नहीं थी, तो इस प्रकार से आपका ये क्या होता है, कंप्लीट हो जाता है। अगले वीडियो में हम लोग फिक्स्ड एंगल रोटर के बारे में समझेंगे। क्या? फिक्स्ड रोटर एंगल के बारे में समझेंगे। तो आपको यहाँ से आपका नोट्स तो तैयार हो ही जाएगा, ठीक, नोट्स तो आपका अच्छे से यहाँ पे प्रॉपर तैयार हो जाएगा। अगर आप नोट्स बनाना चाहते हैं तो काफ़ी ढंग से आप इसे नोट्स बना सकते हैं, ठीक। अभी बहुत सारी बातें थी, बहुत ज़्यादा थियरी लिखवाने से बहुत ही मतलब नहीं होता, लेकिन आपको एक आइडिया हो जाना चाहिए कि क्या होते हैं, कैसे वर्क करते हैं, जिसके बेस पे आप लोग बहुत सारे मतलब लिख सकते हैं अपने अपने मायने के साथ, ठीक। स्वयं से कुछ भी लिख सकते हैं आप लोग इसमें। तो एक मेरा उद्देश्य था बस क्या करना, इसको बताना, बहुत ही इम्पोर्टेंट ये नहीं है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। सबसे ज़्यादा आप इतना नहीं लिखना होता है जितना इसमें बहुत ज़्यादा दे दिया है, तो आपके एग्ज़ाम में इतनी सारी बातें नहीं पूछी जाएगी। क्यों? क्योंकि ये आपका पूरा प्रैक्टिकली, प्रैक्टिकल के बेस पे आपका ये सारा सिलेबस दिया गया है, चाहे आपका पांचवा यूनिट हो, चाहे आपका छठा यूनिट हो, ये सब प्रैक्टिकली ही दिखाई पड़ रहे हैं। चलिए अगले लेक्चर में हम लोग सिंग, सॉरी फिक्स्ड रोटर एंगल के साथ आएँगे और उस टॉपिक को भी वाइंड अप करेंगे।